असलाम अलेकुम विद्यार्थी मित्रन्नो तुम्चो मालजया माझी मराथी फॉर उर्दू मीडियम स्कूल या यूटूब चैनल वर पुन्हा मनपुर्वक सवगत हैं बच्चो आप इस ब्लैक बूर्ड के चित्र को देख के समझ में आ गया होंगा आपके के हम कौन से चानाबने हम इस वीडियो में विशय मराथी संयुक्त यता दाहव्यावर्गा चे पाठ बारावे मोर या पाठा चे आज आपन या वीडियो मदे संपूर्ण स्वाध्याय मंजे कुरुती बगनारा होत बच्चो इसके पहले हमने पाठ बारा मोर के संपूर्ण स्पस्टि करन देखा है भाग एक और भाग दो यह दोनों भागों में आपको संपूर्ण पाठ का स्पस्टिकरन आपको समझा दिया गया था अगर आपने यह स्पस्टिकरन नहीं देखा है तो आप जरूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक के जरीए आप लोग निकाल लेते है और साथ में एक-एक पेंसिल भी निकाल लेते है ताके जब सर आपको स्वाध्याय बता है कुरूती समझाए तो आप उसे अपने सिल से अपने कौपी में या किताब में नोट कर लें Гें साथ ही आप लोग स्क्रीन शॉट लेकर आप अपने कौपी में संदर हस्ताक्षर में लिख लेंगे तो चलो वच्छो हम करते हैं इस पार के इस पार्ट पर आधारित स्वाध्याई की चलिए चला विध्यर तेन्यों आता आपन आपली पुस्तके काड़ू त्या मदे पान करमांक चाउतिस पस्तिस आनि छतिस यावर ही कुरुती दिरी लिया है तो बच्चो मैं एक एक कुरुती सौल कर रहा हूं आप लोग ध्यान द इए यह आकुरूती हमें पार्ट याधार पर कंप्लीट करना है पूरी करना है जस रहा चया स्वेर विहाराचे स्थाने मोर किस किस जगह पर बिंधास होकर घूमता है वो जगह है वो जगह हमें लिखनी है तो देखिए कुल पांच जगों का नाम हमें लिखना है तो च शिक्रे चार नदी नाले अनि पाच ओहोडा चे काठ तो इन जगों पर मोर बिंदाज घुमता है स्वेर विहाराची स्थाने आहेद चला पूलो आतापन भगू कृती कर्मांक दोन राष्ट्रिय पक्षी हा माना चा किताब मिलवन्या साथी मोरा कडे असलेली पक्षी वै है कि मोर हमारा राष्ट्रिय पक्षी है तो मोर को राष्ट्रिय पक्षी क्यों चुना गया इसका हमें उत्तर लिखना है चार मुद्धों पे तो देखिए नंबर एक रंग दोन शरीर सौष्ठव मतब शरीर रचना तीन कलात्मक्ता चार कंठ स्वर मतब उसकी आवाज तो इन चार मुद्धों पे उसे राष्ट्रिय पक्षी गोशीत किया गया चला आतापन बगू कृति कर्मांक तीन काउंसा तील योग्य परियाई शोधा वलिहा तरबगा आप लेला दोन वाक्य दिले लिया है त्या वाक्यान मदे कहीं रिक्त स्थाने है पतला खाली जगा है त्या रिक्त स्थानना आप लेला कौन साथ दिये लिया योग्य शब्दान चा मदती ने आप लेला ते वाक्य पूर्ण करेचे आहे देखिए नमबर एक ओ ड्याश मोर सापडत नहीं तो मोर कहां नहीं दिखाई देता कहां नहीं मिलता तो आप्शन दिये गए है एक आग यिमालयात मोर सापडळत नहीं चला पूढै आ मोर हां डैश पोठ जाती चापक्षी आहे तो मोर इस पक्षी के इस परिंदे के खांदान का है तोcem साब्दी चया दोन सहामुर्गा चया तो इसका सही उत्तर है तो हमारा वाक्य कैसा नेगा इस तरह से हमें वाक्य पूरा करना है एक लबजों में एक वर्ड में हमें उत्तर लिखना है और आकृती पूरी करना है कि मोर जब चिल्लाता है तो उसके चिल्लाने को क्या कहते हैं क्या कहते हैं केका रव कि मोर किस समय जादा खुश होता है किस समय वर्षा रुतू यहने बारिश के मौसम में यह वर्षा रुतू चला अतापनवर्गो कृति करमां का 5 है मोरा चया है देन दिनीचा ओगतकताăng बनवा देन दिनीचा ओगतकता मतलु रोज मर्रा का जो काम है उसका मौर का उसका हमें पूरी आकृति मौप्लीट करना है पूरी करना है जैसे तो आपकी स्क्रीन के उपर याकूरती आ गई यह देखिए अब उत्तर बतारेसर तो स्टेप वाइस कौन-कौन से काम मोर करता है वो हमें देखना है नमर एक पहाट होताच मोर जागा होतो जैसे ही दिन निकलता है मोर जाग जाता है दूसरी जाड़ा वर बसुन बांग देतो और जिस जाड़ पे वो सोया है नींद हुई उसकी वहाँ पे बैठके वो बांग देता है तिसर थोड़ा वेड आपले पंक सावरतो थोड़ी देर अपने पंक सवारता है चार टेहडनी करतो थोड़ा गूमता है अनिशेवट लबगा प्रफियों देके पहले वो थोड़ी देर के लिए नीचे जाड़ के नीचे उतरता है अतावन बगू कुरूति क्रमांक सहा जोड़ा लावा पतलब सही जोड़ियां लगाई तो देखिए बच्चों स्क्रीन के उपर आपको जोड़िय की आकुरूतिया गई है तो दोन उत्तर नीड्या जामणया रंगाचे निले और जामुनी रंग के होते हैं कि हिमालय के पुर्वः दिशा में मिलने पाई जाने वाले मोर तो वो कैसे है नमबर तीन उत्तर है तीन राखाडी रंगा चे मतलब राख के रंग के यह आगने आशिया आधर नारे मोर कि आगने आशिया में आगने आशिया खंड में पाई जाने वाले मोर तो ये कैसे है उत्तर एक हीर विया छटांचे मतलब कि जिनके उपर हरे रंग की स्ट्रीप्स मतलब हरी रंग की छटाएं दी जाती है वैसे मोर चलिए आतापन बगू कुरुतिक्रमांग का साथ वैशिष्टे लिहा वैशिष्टे मतलब खासियत प्रॉपर्टीज हमें दी गई है वहां में लिखना है जैसे सर पढ़ रहे देखिए एक मोराच्या रंगात नीड़्या एवजी हिर्वया छटा जास्त अस्तात दूसर शेप्टी थोड़ी खाकी रंगाची अस्ते और उसकी दूम जो है थोड़ी खाकी रंग की होती है चला पुढ़ आ हिमालया पूर्व भागात आधर नारे मोर हिमालय के पूर्व भाग में पूर्व हिस्से में पाई जाने वाले मोर की खास्यत क्या है एक राखाडी रंगाची अस्तात दोन पंखावर हिर्वया रंगाची डोड़े अस्तात आनि तैंच्या पंखावर हिर्वया रंगाची डोड़ दोड़े मतलब आख बनीवी होती है तो इस तरह से हमें ये कुर्ती पूरी करनी है चला पुढ़ो आता अपन बगू कुर्ती क्रमांक आठ एक्टिविटी नमबर एट कारने शोदा आनी लिहा find the reasons and write अ असे दोन कारने दिरी लिए है हमें उसका उत्तर लिखना है इसकी वज़े लिखना है अ लांडोरीला पिलांचे सवरक्षन करावे लागते कारन हमें पता है कि more ये है pulling उसका strilling क्या है लांडोर तो लांडोर को अपने बच्चों की हिफासत करना पड़ता है क्यों कर प्रक्षन करावे लगते कारण मोर या वेडी लांडूरी जवर राहत नहीं क्योंकि मोर इस समय लांडूरी के पास नहीं रहता इसलिए वो अकेले ही हिफाज़त करती है दूसरा मंजे आ मोराला राष्ट्रिय पक्षी होन्याचा मान मिडाला कारण लिया कि मोर को राष्ट्रिय पक्षी ये किताब दिया गया क्यों दिया गया तो देखिए उत्तर उत्तर मोराला राष्ट्रिय पक्षी होन्याचा मान मिडाला कारण अईतियासिक प्रनाली काव्याची पार्षभुमी लोकांची आवड इत्यादी बायकारने होती तसेच रंग शरीर सौस्ठव कलात्मक्ता कंठस्वर ही वैसिष्टे होती इसलिए बच्चो ये सब गुनों के वज़े से मोर को राष्ट्रिय पक्षी का किताब दिया गया चला आतापन बगू कुरुती कर्मांक नव बंजे कुरुती नवी खालिल माहिती वाचून त्या आधारे तक्ता पुर्ण करा तो बच्चो जैसा कि आपकी स्क्रीन के उपर दिखाई दे रहा है कि एक तक्ता दिया गया है टेबल दिया गया है और उस टेबल पे हमें टेंस मतलब काड समझाए गए है तो बच्चो टेंस के उपर याने काल के उपर आधारीत समपूर्ण वीडियो बनाया गया है ये वीडियो अपलूट किया जा चुका है अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी भी लिंक मिल जाएंगी बच्चो अब उसके बाद देखते हम कुरुती क्रमांग का दाहा स्वामत चलिए तो चलो बच्चो देखते हम स्वामत पर आधारीत प्रशन तो बच्चो कुल दो प्रशन दिये गए है तो अब हम एक-एक प्रशन का उत्तर लिखते हैं बच्चो ये स्वमत पराधरी प्रश्ण तीन मार्क के लिए बोड में पुछा जाता है तो इसे हमें दो से तीन मार्क के लिए इस उत्तर को बनाना है तो देखिए आपके स्क्रीन के उपर उत्तर आ गया है देखिए प्रश्ण एक वन्य पशुपक्षी ही आपनी राष्ट्य संपत्या है वन्य पशुपक्षी मतलब जंगली जानवर उसके बाद परिंदे ये हमारी राष्ट्य संपत्य है नैशनल वेल्थ है या विधाना बदल तुमचे विचार लिहा तो इस विधान के बारे में आपको अपने विचार तो सबसे पहले हम फ़र्स पैराग्राफ में पाठ का नाम लिखेंगे और लेखक का नाम लिखेंगे, देखिए, उत्तर प्रस्तुत प्रशन मोर या पाठाचा आहे, या पाठाचे लेखक पापी घरत आहे, या पाठात तैन्नि संदेश दिला की आपली जबाबदारी आहे चलिए आप हम देखते हैं नेक्स पेराग्राफ वन ने पशुपक्षी ही आपली देशाची शान असते देशाचे पशुपक्षी मनुन ते उड़कले जातात ती आपली राश्ट्रिय संपत्ती आहे जसे आपन आपली आ मालकी ची संपत्ती ची जोपासना करतो तशीच राश्ट्रिय संपत्ती ची जोपासना करने आपले करतव्य आहे त्या मुडेच जगाच्या पाठी वर आपली ओड़क कायम राहिल असे माजे मत आहे अश्या प्रकारे विद्यारती मित्रान्यों आप लेला या प्रश्णा चे उत्तर लिहाई चे आहे बच्चो तीन मास के लिए तो ये इसको आप और बड़ा भी लिख सकते है चला आतापन भगू प्रश्ण करमांग का दोल राश्ट्रिय पक्षी असा माना चा किताब देन् अपने मत अपने व्यूज अपना ओपिनियन सकारन मतलब रीजन के साथ स्पस्ट करना है कि मोर को राश्ट्रिय पक्षी का किताब क्यूं दिया गया चलिए देखते इसका उत्तर उत्तर प्रस्तुत प्रश्ण मोर या पाठातिल आहे या पाठाचे लेखक पापी घरत आह चला आतापन बगू नेक्स पैसेज गरुड सर्वात उन्च उड़त असला तरी त्याचा कड़े सुन्दर तेचा अभावा है हाउन्स सुन्दर पक्षी असला तरी त्याचा डोक्यावर मुकूट वसोनेरी पंख नाही परन्तु मोर पक्षय मधे हे सर्वगून आढ़ते त्याचे नुर्त्य प्रत्यकाचे मन प्रफुलित करते अनेक कवी मुरावर चान चान कविता रचतात तसे इतर पक्षयंचे बाप्तित आड़त नाहीं तो इस तरह से बच्चो हमें इस प्रशन का उत्तर लिखना है आप चाहे तो और बड़ा भी उत्तर लिख सकते हैं क्यूंकि दो से तीन मार्क के लिए प्रशने पूछा जाता है तो बच्चो अगर आपको इस पार्ट पर आधारित कुर्ती स्वाध्याय समझ आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए आगे शेयर कीजिए और मेरी चैनल माजी मराठी को सब्सक्राइब कीजिए ठेंक यू